क्या सिर्फ त्वाचा या बलट संस देकर कोई पिता बन सकता है? क्या एक बच्चे के कई बायोलोजिकल फादर्स हो सकते हैं? क्या कोई भी महिला किसी भी उमर में मा बन सकती है? ये सारे सवाल आपको फेक लग रहे होंगे लेकिन हकीकत ये है कि वेज्ञानिक कई सालों से इस चीज़ पर रिसर्च कर रहे हैं और बहुत हद तक उनको सफलता भी मिली है जापान के दो रिप्रोड़क्टिव बायोलोजिस्ट काट्सु ही को हैसी और मीटी ने और इस एक्सपरिमेंट को किया इसमें मेल चुहे की पूच से स्किन सेल्स को निकाला और फिमेल के स्टेम सेल्स के साथ इसको रिप्रोग्राम किया इस्टेम सेल्स को एक सेल्स में बदल का फर्टिलाइज किया फिर इसमेल चुहे के गरभासे में ट्रांसफर किया इससे दस बच्चे पैदा हुए इस टेक्निक को IVG कहते हैं इन विट्रो गेमिटोजेनेसिस कहते हैं यह इन विट्रो फाटिलाइजेशन यानि कि IVF से भी बहुत ज़ादा एडवांस है IVF में महिला के अंडे और पुरूस के सुकरानू का मिलन शरीर से बाहर लेब में कराये जाता है फिर विरून को गर्वाषाइं में ट्रांसफिर किया जाता है अगर आई भीजी में अंडे और सुक्रानू की जरूरत नहीं बलके नन रेपरड़क्टिव से भी सरु के बाहर अंडे और सुक्रानू बनाये जा सकते हैं हाला कि अभी यह रीसर्च के इस्तर पर है इसे मन्यूरी मिलने में टेक्निकल सेफटी, एटिकल सेफटी और कानूनी पेचीतिगियां भी आएंगी अगर आई भी जी सकस हो जाता है न दोस्तों तो इससे हम लोग बहुत सारे सी प्रजाती है तो इस दुनिया से अब खत्म हो रहे हैं उसको हम लोग फिर से बढ़ा सकेंगी बाटी दोस्तों आपका इसके उपर क्या कहना है कमेंट में जरू बताएं वीडियो पसंद आए तो लाइक शेरो सब्सक्राइब भी जरू करने है